इस कहानी की शुरुआत में हमें समुद्र के बीचों बीच में एक ऑयल प्लेटफॉर्म को दिखाया जाता है और यहीं पर हम दो लोग को आते हुए देखते हैं, क्योंकि इन दोनों को इसकी कंपनी ने इस पुराने से प्लेटफॉर्म को उड़ाने के लिए काम दिया है और इनमें से एक आदमी पानी की गहराइयों में जाकर एक बम को लगा देता है, लेकिन तभी एक बहुत ही बड़ी शार्क आकर इसके ऊपर हमला कर देती है और हम इसके दूसरे साथी को देखते हैं जो अपने साथी से कॉन्टेक्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन तभी अचानक से इसका बोट भी हिलने लगता है और तभी इसकी नजर एक बहुत ही बड़े शार्क पे जाती है जो कि इसी की ओर आ रही थी, जिसके बाद यह शार्क इस आदमी को भी जान से मार देता है। इसके बाद हमें जैक नाम के आदमी को दिखाया जाता है और यह अपनी फैमिली के साथ में मैक्सिको शहर में आ रहा था। जैक के फैमिली में उसकी वाइफ और उसके बेटा बेटी थे। जैक अपनी फैमिली के साथ में एक बीच पर जाता है और वहां पर जैक का बेटा अपने स्कोप से उसी प्लेटफॉर्म को देख रहा था। असल में जैक इसी प्लेटफॉर्म को चेक करने के लिए यहाँ पर आया है। इसके बाद जैक अपनी फैमिली को लेकर एक शहर में चला जाता है, लेकिन वहाँ के लोग जैक से बिल्कुल भी अच्छी तरीके से बातें नहीं करते। इसके बाद जैक एक आदमी के पास में जाता है जिसका नाम डैन है, लेकिन यह आदमी भी जैक से अच्छे से बातें नहीं करता और तभी वहाँ पर जैक की बीबी आ जाती है और डैन से कहती है कि हमें यहाँ पर रुकने के लिए एक होटल चाहिए, क्या आप हमारी मदद कर सकते हो? जैक की बीबी कुछ पैसे डैन को देती है, जिसके बाद डैन जैक की पूरी फैमिली को एक होटल में लेकर जाता है, लेकिन जैक को यह होटल बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। और जब डैन जैक को यह कहता है कि तुम अपनी फैमिली का ध्यान रखना, जिसके बाद जैक उससे पूछता है कि क्या यहाँ पर कोई खतरा है, और डैन उसे बताता है कि हाँ, ब्लैक डीमन। इतना कहकर डैन यहाँ से चला जाता है, लेकिन जैक इसकी बातों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता। इसके बाद जैक के पास में उसी के कंपनी का फोन आता है और उसकी कंपनी उससे कहती है कि तुम एक बार जाकर ऑयल प्लेटफॉर्म को चेक करो। इसके बाद जैक समुद्र के किनारे चला जाता है, जहां पर पहले से ही इसके कंपनी ने एक बोट को भेज दिया था। वहीं पर एक गार्ड बैठा होता है और जैक इस गार्ड से कहता है कि तुम रेडियो से मैसेज भेजो कि मैं वहां पर आ रहा हूं, लेकिन यह गार्ड ऐसा नहीं करता और इसे मना कर देता है। इसके बाद यह आदमी जैक को अपने बोट पर बैठा कर ले जाने लगता है और तभी जैक इससे पूछता है कि पता नहीं इस पूरे शहर को हो क्या गया है। इसके बाद यह आदमी जैक को बताता है कि इन सभी को डर है एक ब्लैक डीमन से, जो कि एक बहुत ही बड़ी शार्क है, लेकिन जैक इसकी बातों पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं करता और हंसने लगता है।
इसके बाद बोट चलाने वाला आदमी अपने बोट को एक जगह पर रोक देता है और जैक से कहता है कि मैं इसके आगे नहीं जा सकता, यहाँ से तुम्हें अकेले ही जाना होगा। इतना कहकर यह यहाँ से चला जाता है। दूसरी ओर हम जैक की बीबी को देखते हैं जो कि एक ढाबे में बैठकर खाना खा रही थी। तभी इनके पास में एक आदमी आता है जो शराब पिया था और यह जैक की बेटी से बदतमीजी करने लगता है। यह देखकर जैक की बीबी अपने बच्चों को बचाने के लिए उस आदमी पर हमला करती है। और यह सब कुछ करने के बाद ये तीनों ही वहां से बाहर आ जाते हैं। जब यह अपनी गाड़ी की ओर जाते हैं तो यह देखते हैं कि किसी ने उनके गाड़ी के टायर को चाकू से फाड़ दिया है। इसके बाद जैक की फैमिली नदी के किनारे आ जाती है और एक बोट वाले को पैसे देकर उससे कहती है कि हमें ऑयल प्लेटफॉर्म तक पहुंचा दो। पहले तो यह आदमी ऐसा करने के लिए मना करता है, लेकिन जब यह देखता है कि इनके पीछे कुछ बुरे लोग पड़े हैं तो यह इनकी मदद के लिए तैयार हो जाता है। इसके बाद हम जैक को देखते हैं जो बोट लेकर प्लेटफॉर्म तक जाने लगता है। जैक देखता है कि प्लेटफॉर्म के आसपास का पानी लाल है, जो कि बहुत ही ज्यादा अजीब था। इसके बाद जैक प्लेटफॉर्म के अंदर में चला जाता है और आवाज लगाने लगता है कि कोई है क्या, लेकिन कोई भी जवाब नहीं देता। और तभी जैक को दो लोग मिल जाते हैं, जिनमें से एक का नाम शैडो है। जैक इन सभी से कहता है कि डरो मत, मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। लेकिन शैडो कहता है कि तुम्हें आने में बहुत ही ज्यादा देर हो चुकी है। और तभी इन तीनों को पता चलता है कि कोई इनकी ओर तेजी से आ रहा है। और जब शैडो का दोस्त अपने दूरबीन से देखता है तो हमें पता चलता है कि जैक की फैमिली जैक की ओर आ रही है। और हम जैक के बेटे को देखते हैं जो अपनी दूरबीन से आसपास के नज़ारे को देख रहा था। और तभी हम बोर्ड के नीचे से एक बहुत ही बड़ी सी साया को देखते हैं, जो कि किसी और का नहीं बल्कि एक बहुत ही बड़े शार्क का था। और इससे हमें पता चल जाता है कि अब जैक की फैमिली बहुत ही बड़ी मुसीबत में है और इस खतरे का एहसास इन दोनों को भी हो चुका था। और यह दोनों उस शार्क का ध्यान भटकाने के लिए प्लेटफॉर्म पर आवाज निकालने लगते हैं ताकि जैक की फैमिली सही सलामत यहाँ पे आ सके। और यह सब देखकर जैक को कुछ भी समझ में नहीं आता और यह इनसे पूछता है कि ये तुम क्या कर रहे हो। और कुछ समय के बाद जैक की फैमिली सही सलामत प्लेटफॉर्म पर आ जाती है। जैक की बेटी बोट के सहारे खड़ी थी और जैसे ही बोट आगे जाता है तभी जैक की बेटी पानी में गिर जाती है और उसे पानी के अंदर बहुत ही भयानक भयानक नजारे दिखाई देते हैं, यानी कि इंसान के कटे हुए बॉडी थे जो देखने में काफी ज्यादा भयानक था। लेकिन तभी जैक अपनी बेटी को पानी से बाहर निकाल लेता है। इसके बाद शैडो जैक की बीबी को दूरबीन देता है और जैक की बीबी दूरबीन से देखती है कि जो बोट उन्हें बचा कर यहाँ पर लाया था उसके ऊपर एक बहुत ही बड़ी शार्क हमला कर देती है। और यह शार्क इतनी बड़ी थी कि उस आदमी के साथ साथ उसके बोट को भी खा जाती है। और यह सब देखकर जैक की बीबी बहुत ही ज्यादा हैरान हो चुकी थी। और तभी शैडो बताता है कि जो कोई भी इस जगह पर एक बार आ जाए वह कभी भी वापस लौट कर नहीं जा सकता, क्योंकि जो भी जाने का कोशिश करता है उसे यह शार्क खा जाती है। और हम यहाँ पर किसी को मदद के लिए बुला भी नहीं सकते और पता नहीं तुम यहाँ पर क्यों आ गए। लेकिन जैक को अभी भी इनकी बातों पर यकीन नहीं होता। और तभी जैक कहता है कि हमें इस प्लेटफॉर्म पर कुछ मरम्मत करनी होगी। इसके बाद यह तीनों इस पूरे प्लेटफॉर्म के मैप को देखते हैं और इन्हें पता चलता है कि हमें इसे ठीक करने के लिए पानी की गहराई में जाना होगा।
लेकिन यह सबको जैक की बीबी को पसंद नहीं आता। लेकिन जैक अपनी बीबी के बातों पर ज्यादा ध्यान नहीं देता और ये दोनों प्लान बनाते हैं कि एक कैप्सूल की मदद से पानी के नीचे जाएंगे, जिसके बाद शैडो और उसका साथी ये दोनों ही पानी की गहराइयों में चले जाते हैं। पानी में शैडो का साथी जब कैप्सूल से बाहर आता है तो उसे अपने सामने बहुत ही सारे इंसान के कटे हुए बॉडी पार्ट्स तैरते हुए नजर आते हैं, जिसे देखकर यह बहुत ही ज्यादा घबरा जाता है। और तभी इसकी नजर वहाँ पर लगे हुए बम पर जाती है, जिसके अंदर बस कुछ ही घंटे बाकी थे। वह बड़ी सी शार्क इन्हीं की ओर आ रही है और तभी इसकी नजर बड़े से शार्क में जाती है, जिससे देखकर यह जल्दी से अपने कैप्सूल में चला जाता है। लेकिन यह बड़ी सी शार्क इसके कैप्सूल को अपने मुंह से पकड़ लेती है और ऊपर हम जैक को देखते हैं जो कैप्सूल को खींचने की कोशिश करता है और कुछ समय के बाद शैडो पानी में से बाहर आ जाता है और जैक उससे पूछता है कि तुम्हारा साथी कहाँ पर है। और तभी हमें शैडो के साथी की बॉडी तैरते हुए नजर आती है, जिसे देखकर जैक को ऐसा लगता है कि शायद यह अभी भी जिंदा है, इसलिए जैक इसकी बॉडी को बाहर निकालने की कोशिश करता है। और जैसे ही जैक शैडो के साथी की बॉडी को बाहर निकालता है तो हम देखते हैं कि इसकी आधी बॉडी कटी हुई है। और अब इसके बाद जैक और जैक की बीबी एक रूम में जाते हैं और सोचते हैं कि हम अपने बच्चों को कैसे बचाएंगे। और तभी जैक अपनी बीबी पर चिल्लाने लगता है और उससे कहता है कि मैंने तुम्हें एक सेफ जगह पर छोड़कर आया था, तो तुम यहाँ पर क्यों आ गई। यह सुनकर जैक की बीबी रोने लगती है और उससे कहती है कि जहाँ पर तुमने हमने छोड़ा था वहाँ पर एक शराबी आकर हमारी बेटी को तंग करने लगा था, तो मैं कैसे उस जगह पर रह सकती हूँ। इसके बाद जैक शैडो के साथ मिलकर यहाँ के जनरेटर को ठीक करने की कोशिश करता है। इसके बाद जैक की बीवी को हम देखते हैं जो कुछ खोजने की कोशिश करती है और तभी इसे कुछ पेपर मिल जाते हैं और इस पेपर से जैक की बीबी को साफ-साफ यह पता चलता है कि जैक से उसकी कंपनी के द्वारा यह पूछा गया था कि क्या इस जगह की कंडीशन अभी ठीक है, जिस पर जैक ने अपने रिपोर्ट में कहा कि यहाँ की कंडीशन बिल्कुल ठीक है, लेकिन असलियत में ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। इसके बाद हम जैक के बेटे को देखते हैं जो प्लेटफॉर्म के किनारे बैठा था और तभी शार्क की टक्कर प्लेटफॉर्म से होती है, जिसकी वजह से जैक का बेटा पानी में गिर जाता है और जैक अपने बेटे की आवाज को सुनकर अपने बेटे की ओर तेजी से जाता है। जैक की बीवी भी अपने बेटे की आवाज सुनती है और वह तुरंत अपने बेटे को बचाने के लिए पानी के अंदर कूद जाती है बिना कुछ सोचे समझे। और तभी हम शार्क को भी देखते हैं जो इनकी ओर आता जा रहा था, लेकिन जैक अपनी फैमिली को किसी तरह से बचा ही लेता है। और अब जैक की बीवी जैक से पूछती है कि मुझे सब कुछ पता चल गया, तुमने अपनी कंपनी को यह इन्फॉर्मेशन दी कि यह जगह बिल्कुल ठीक है, लेकिन असलियत में ऐसा कुछ भी नहीं था, बताओ तुमने ऐसा क्यों किया। यह सुनकर जैक कहता है कि तो मैं क्या करता, ऐसा करने से मुझे काफी सारे पैसे मिलते और कंपनी को भी काफी ज्यादा प्रॉफिट होता और यह सब कुछ मैंने अपनी फैमिली के लिए किया। इसके बाद जैक जनरेटर को भी ठीक कर लेता है और शैडो से बातें करते हुए कहता है कि हाँ, मैं वही इंसान हूँ जिसने उस पेपर पर साइन किया जिसमें यह लिखा था कि यहाँ की कंडीशन बिल्कुल ठीक है। यहाँ पर हमें यह भी पता चलता है कि इस प्लेटफॉर्म के नीचे जो बम लगा है वह बम इसी की कंपनी के द्वारा लगाया गया था ताकि इसकी कंपनी वाले जैक को मार दे, जिसकी वजह से कंपनी को जैक को पैसा ना देना पड़े। लेकिन शैडो कहता है कि अब यह सब छोड़ दो, अब हमें यहाँ से निकलने के लिए सोचना चाहिए। इसके बाद हम जैक की फैमिली को देखते हैं जो एक टूटे हुए नाव को ठीक कर रहे थे। इसके बाद जैक शैडो के पास में आकर उससे कहता है कि मैं पानी के नीचे जाकर उस बम को निकाल लूंगा और मैं अपने पीछे उस बड़े से शार्क को भी लगा लूंगा, जिससे तुम्हारे पास में इतना टाइम मिल जाएगा कि तुम मेरी फैमिली को लेकर यहाँ से निकल सको। यह सब सुनकर शैडो समझ जाता है कि जैक हम सभी को बचाने के लिए खुद का सेक्रीफाइस देना चाहता है। और जब बम को फटने में दस मिनट होता है तो जैक अपनी फैमिली के पास में जाता है और अपनी बीवी को झूठ कहता है कि मैं उस बम को लेने के लिए जा रहा हूँ ताकि यह हमारे रास्ते में काम आए। इसके बाद जैक शैडो को गुड बाय कहकर पानी में कूद जाता है और इसके तुरंत बाद ही शैडो जैक की पूरी फैमिली को लेकर एक नाव में बैठकर यहाँ से जाने लगता है। दूसरी ओर हम जैक को देखते हैं जो किसी तरह से उस बम के पास में पहुंचकर बम को निकाल लेता है, लेकिन उसे यह अंदाजा भी हो चुका था कि वह बड़ी सी शार्क उसी की ओर आ रही है और जैक उसे बचने के लिए एक छोटे से जाल में छिप जाता है। और तभी जैक का ऑक्सीजन भी खत्म होने लगा था। इसी बीच जैक अपने रेडियो से अपनी बीवी से बातें करता है और उससे कहता है कि मैं अब वापस नहीं आ सकता। यह सब सुनकर उसकी बीवी उससे कहती है कि हम तुम्हारे बिना क्या करेंगे। इतना कहकर जैक वहां से निकल जाता है, जिसके बाद यह बड़ी सी शार्क के बम के साथ साथ जैक को भी संभाल लेती है और बम फटने की वजह से यहाँ पर शार्क के चित्रे उड़ जाते हैं। और जैक की पूरी फैमिली यह देखती है कि उस बम के फटने की वजह से यह प्लेटफॉर्म भी तबाह हो जाता है। और इसी के साथ यह कहानी यहीं पे खत्म हो जाती है।